Hello everybody, welcome to Magnet Brains. This is Shweta Thakur, your social science educator. Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां किंडरगार्टन से लेके क्लास 12 तक के सभी वीडियो कोर्सेज प्रोवाइड करवाए जाते हैं, that to be free of cost. We also provide you CBSE and other, other state board के fully organized courses with daily practice paper. And हमारे पास E-books एंड E-Notes की फैसिलिटी भी अवेलेबल है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और आज हम class 9th economics का the story of village Palampur जो है उसका चैप्टर नंबर 1 के NCERT सॉल्यूशन करने वाले हैं। हम करेंगे NCERT solution the story of village Palampur के। बहुत अच्छे से हमने चैप्टर, चैप्टर जो है पढ़ा, एक हाइपोथेटिकल विलेज है पालमपुर, उसके बारे में। और अब हम देखेंगे उसके क्वेश्चन आंसर। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर 1 आपकी स्क्रीन पर। Every village in India is surveyed once in 10 years. आपको पता है ना कि हर साल जो है हमारा सेंसस होता है, 10 साल में, हर 10 साल में जो है सेंसस होता है, जनगणना होती है। तो हर त-, हर साल जो है every village in India survey once in 10 year, 10 सालों में एक बार जो है सर्वे किया जाता है during the census. And some of the details, जब सर्वे किया जा रहा है तो कुछ डिटेल्स तो फिल की जाएंगी ना, को तो कुछ डिटेल्स जो है वो फिल की जाती है। Presented in the following format, बताया हुआ है इस, इस तरीके से। Fill up the following based on information on Palampur. Palampur को के बेसिस पे इन इंफॉर्मेशन को जो है फिल कीजिए। लोकेशन बतानी है, total area of the village बताना है, लैंड यूज इन हेक्टेयर्स जो है वो बताना है, इरिगेटेड कितना है, कितने में सिंचाई होती है, कितना अनइरिगेटेड है वो बताना है आपको। फिर फैसिलिटीज कौन कौन सी है, एजुकेशनल फैसिलिटी क्या है वहां पे, मेडिकल फैसिलिटी क्या है, मार्केट की क्या फैसिलिटी है, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई है या नहीं है, कम्युनिकेशन और नियरेस्ट टाउन आपको बताने हैं। तो ये सब हमने अच्छे से पढ़ा है। तो अगर हम लोकेशन की बात करें, पालमपुर जो है कोई is located 3 kilometer from Raiganj, which is a big village, एक बहुत बड़ा सा विलेज है रायगंज, उसे 3 किलोमीटर की दूरी पर है आपका Palampur village. The nearest town जो है उसके वो शाहपुर है, शाहपुर जो है वो नियरेस्ट टाउन है। तो लोकेशन क्लियर हुई कि पालमपुर जो है वो 3 किलोमीटर है किससे, एक बड़ा सा विलेज है आपका रायगंज। अगर बात करें नियरेस्ट टाउन की तो वो कौन सा है, शाहपुर है। तो ये तो हमारी लोकेशन है।
वैसे तो हमारा जो विलेज है वो हाइपोथेटिकल है, लेकिन फिर भी हमें एक लोकेशन उसकी दी हुई है, वो हमने यहाँ पे बता दिया। अब बात करते हैं, अब वेल कनेक्टेड है ये, आस पास के जो विलेजेस हैं, गांव हैं, तो यहाँ पे बहुत अच्छी रोड फैसिलिटी है, ऑल वेदर वेदर रोड है, मतलब पक्के रोड हैं, तो उससे ये कनेक्टेड है। It is well connected with the neighbouring villages and towns, किसके through? All weather road. All weather road कौन होते हैं? हमारे जो पक्के रास्ते होते हैं, मेटल्ड रोड भी इनको बोलते हैं, पक्के रास्तों को, ठीक है। With the village to Raiganj and further to the nearest small town of Shahpur जो है वहां से भी ये कनेक्टेड है। Total area of the village की अगर हम लोग बात करें, टोटल एरिया कितना है इस विलेज का? द टोटल एरिया जो है वो 246 हेक्टेयर्स है। टोटल एरिया जो है विलेज palampur का वो 246 हेक्टेयर्स है, राइट। आगे अगर हम लोग बात करें कल्टीवेटेड लैंड की, तो इरिगेटेड लैंड जिसपे सिंचाई होती है वो 200 हेक्टेयर्स है, 20 हेक्टेयर्स अनइरिगेटेड है और 26 हेक्टेयर्स जो है वो land not available for cultivation, ठीक है। Area covering dwellings, roads, ponds, grazing ground, उन सब के अंडर जो है वो 26 हेक्टेयर्स का लैंड है। अगर हम लोग बात करें एजुकेशनल फैसिलिटीज, हमने देखा था कि palampur में दो प्राइमरी स्कूल थे और एक हाई स्कूल था, राइट। तो Palampur has two primary school and one high school. चलिए जी ये भी हो गया। अब आते हैं मेडिकल फैसिलिटी पे, तो there is a primary health centre है रन बाय द गवर्नमेंट, जिसको सरकार चलाती है, एंड वन प्राइवेट डिस्पेंसरी भी है वहां पे, एक प्राइवेट डिस्पेंसरी भी है। मार्केट की बात करें तो market has some general stores, कुछ जनरल मार्केट है जहाँ पे कुछ जनरल स्टोर्स है, शॉप सेलिंग ईटेबल्स, जो छोटी मोटी खाने पीने की दुकानें हैं वो भी है यहाँ पर। इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई की बात करें, हाँ भाई बिजली है वहां पर। Most of the houses have electric connections, ज्यादातर घरों में जो है वो इलेक्ट्रिक कनेक्शन है आपका। इट पावर्स द ट्यूबवेल्स, तो भाई इलेक्ट्रिक कनेक्शन है तो इरिगेशन के लिए ट्यूबवेल्स इससे चलाए जाते हैं, और छोटे-छोटे जो स्मॉल बिजनेसेस हैं उनमें भी उनको रन करने में काम आता है। जैसे कि हमने देखा था कि जब मिश्री लाल जी हैं वो अपने जो है शुगर केन से जैगरी बना रहे थे, तो मैकेनिकल जो है जैगरी क्रशिंग मशीन लेके आए थे जो इलेक्ट्रिसिटी से चलती थी, अपने खेतों में उन्होंने लगाई थी, राइट। तो इस तरीके से वहां पे इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई भी है। चलिए नेक्स्ट कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन के लिए भाई हमने देखा था वेल डेवलप्ड ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है, हर चीज़ है। अगर देखा जाए तो वहाँ पे टोंगास भी हैं, फिर वहाँ पे जो है आपके मोटरसाइकिल्स हैं, ट्रक्स हैं, ठीक है, रिक्शा है, तो हर तरीके की जो है कम्युनिकेशन फैसिलिटी और रोड बहुत अच्छे हैं वहाँ के, हमने पढ़ा था पक्के रास्ते हैं वहाँ पर, ठीक है। नियरेस्ट टाउन जो है वो है शाहपुर, शाहपुर जो है वो वहाँ का नियरेस्ट टाउन है। चलिए, तो ये तो हो गई इंफॉर्मेशन किसके बारे में, हमारे palampur के बारे में। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2 क्या है? Modern farming methods require more inputs. जो मॉडर्न फार्मिंग मेथड्स है उनको ज्यादा इनपुट्स की जरूरत होती है। आर मैन्युफैक्चर्ड इन इंडस्ट्री, जो इंडस्ट्रीज में मैन्युफैक्चर होते हैं। भाई फर्टिलाइजर्स कहाँ पे बन रही है? इंडस्ट्रीज में बन रही है। ट्रैक्टर्स कहाँ पे बन रहे हैं? इंडस्ट्रीज में बन रहे हैं। थ्रेशर, हार्वेस्टर, सारी चीजें मॉडर्न फार्मिंग में ये सब लगता है। और ये सब कहाँ बनता है? इंडस्ट्रीज में ही बनता है, है ना। तो ये सब चीजें, अब सीड्स, ये सारी चीजें कहाँ से मिल रही है हमें? इंडस्ट्रीज से मिल रही है। सीड्स इवन क्या होता है कि रख भी लेते हैं, लेकिन वो पैकिंग करके जो बाद में आते हैं, आजकल जो मॉडर्न सीड्स आ रहे हैं वो भी फिर वहीं से जो है आते हैं, लेकिन वहां बनते तो नहीं है, ठीक है। Okay, yes it is true that modern farming methods require more inputs. जो मॉडर्न फार्मिंग मेथड्स हैं उनको ज्यादा इनपुट्स की जरूरत होती है। अब देखो ट्यूबवेल्स हैं, वो भी कहाँ पे बनेंगे? वो भी किसी इंडस्ट्री में ही बनेंगे। वाटर पंप्स कहाँ बनेंगे? इंडस्ट्री में बनेंगे। वो सारी चीजें कहाँ से आएगी? सारी मॉडर्न फार्मिंग की मैक्सिमम चीजें जो है वो इंडस्ट्रीज से ही आपको मिल रही है। Yes, it is true that modern farming methods require more inputs which are manufactured in industry. जो कहाँ पे मैन्युफैक्चर होते हैं? इंडस्ट्री में। फॉर एग्जाम्पल HYV सीड्स हो गए आपके, ठीक है, फिर उसके बाद इंसेक्टिसाइड्स हो गया, पेस्टिसाइड कीटनाशक हो गई आपकी, केमिकल फर्टिलाइजर्स हो गए, needed for increasing the yield per hectare के लिए जो है, और ऑल मैन्युफैक्चर्ड इन इंडस्ट्रीज। सारी कहाँ पे मैन्युफैक्चर होती है? इंडस्ट्रीज में ही मैन्युफैक्चर होती हैं ये सब चीजें। फार्मर्स यूज फार्म मशीनरी, जो फार्म मशीनरी हम यूज करते हैं जैसे कि हमारे ट्रैक्टर्स हो गए, थ्रेशर्स हो गए, ऑल्सो कंबाइंड जो मशीन हार्वेस्टर हो गए हमारे, ठीक है, ये सब कहाँ मैन्युफैक्चर हो रहे हैं? इंडस्ट्री में ही आपके मैन्युफैक्चर होते हैं, राइट। और ट्यूबवेल्स, ट्यूबवेल्स भी एक मॉडर्न फार्मिंग है, नहीं तो रेन पे डिपेंड करते हैं। जो ट्यूबवेल्स हो गए आपके इक्विपमेंट, वाटर पंप हो गए जिनको हम इरिगेशन के लिए यूज करते हैं, are also manufactured in industries. ये भी कहाँ मैन्युफैक्चर हो रहे हैं? इंडस्ट्रीज में मैन्युफैक्चर हो रहे हैं, राइट।
ये सब भी कहाँ मैन्युफैक्चर हो रहे हैं आपके? इंडस्ट्रीज में मैन्युफैक्चर हो रहे हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें क्वेश्चन नंबर थ्री जो है आपका वो क्या है? वो है how did the spread of electricity help farmers in Palampur. जो इलेक्ट्रिसिटी है वो किस तरीके से फार्मर्स की हेल्प कर रही है palampur में? अब वो ट्यूबवेल्स जो चलेंगे वो किससे चलेंगे? ट्यूबवेल्स किससे चलेंगे? इलेक्ट्रिसिटी से ही चलेंगे ना। तो स्प्रेड ऑफ इलेक्ट्रिसिटी जो है, अब देखिए जो हमारे मिश्री लाल जी थे वो भी तो एक फार्मर ही है जिन्होंने जैगरी जो है उनके खेतों में जो गन्ना हो रहा है उसको प्रोसेस करके उन्होंने स्मॉल मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगा लिया है वहां पे, तो उसमें भी वो यूज हो रहा है। तो अगर हम लोग बात करें the spread of electricity has helped the farmers of Palampur village in the following village. जो इलेक्ट्रिसिटी है वो किस तरीके से palampur विलेजेस में हेल्प कर रही है, अगर हम देखें most of the houses have electric connections. ज्यादातर घरों में देखो इलेक्ट्रिक कनेक्शन है, बहुत सही है, ठीक है। इलेक्ट्रिसिटी यूज की जाती है ट्यूबवेल्स के लिए इन द फील्ड्स, ठीक है, ट्यूबवेल्स को चलाने के लिए। इलेक्ट्रिसिटी यूज की जाती है various type of small business के लिए, जैसे हमने देखा था कि मिश्री लाल जी की जो शुगर केन क्रशिंग मशीन है किससे चलेगी? इलेक्ट्रिसिटी से ही चलेगी। तो इस तरीके से इलेक्ट्रिसिटी को वहां पे यूज किया जाता है। कैसे भाई? इलेक्ट्रिसिटी तो घरों में तो बिजली आएगी ही आएगी। फिर फार्मर्स की तरीके से यूज देखा जाए तो ट्यूबवेल्स के लिए जो उनको इरिगेशन में यूज होते हैं उसके लिए वो उसको इस्तेमाल करते हैं, राइट। ट्यूबवेल्स किससे चलेंगे? इलेक्ट्रिसिटी से ही चलेंगे। वाटर पंप किससे चले? इलेक्ट्रिसिटी से ही, राइट। उसके बाद various type of small businesses जो होते हैं उनके, उनके लिए भी उनको क्या चाहिए? इलेक्ट्रिसिटी चाहिए ही चाहिए। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे, एंड क्वेश्चन नंबर फोर है आपका, is it important to increase the area under irrigation and why? क्या ये जरूरी है कि जो एरिया है हमारा अंडर इरिगेशन उसको बढ़ाया जाए, ठीक है, और क्यों? भाई देखिए रेन पे ही डिपेंड रहेंगे तो कई बार तो हम जो ज्यादा फसल उगा सकते हैं वो नहीं उगा पाएंगे, राइट। अगर हम रेन पे ही डिपेंड रहेंगे तो नहीं उगा पाएंगे ना, तो इसलिए बहुत जरूरी है कि हमें जो अपना एरिया है अंडर इरिगेशन वो बढ़ाना ही पड़ेगा, right. Yes, it is important to increase the area under irrigation. ये बहुत ज़रूरी है कि हमें ज़रूरत है उस एरिया को बढ़ाने की जो किसके अंडर इरिगेशन है, because water is very essential for agriculture. पानी बहुत ज़रूरी है किसके लिए? एग्रीकल्चर के लिए, खेती बाड़ी के लिए क्या चाहिए हमें? पानी की ज़रूरत है, सिंचाई तो करनी पड़ेगी ना। इन इंडिया, इंडिया में क्या है, आज भी हमारे ज़्यादातर फार्मर्स जो हैं स्टूडेंट वो रेनफॉल पर, रेनफॉल पर ही डिपेंड है, ठीक है, अपनी फसल के लिए। तो कभी-कभी क्या होता है कि रेनफॉल बिल्कुल ही नहीं होती है, वो भी उनके लिए नुकसान है। कभी-कभी इतनी ज़्यादा हो जाती है, ओले तक गिर जाते हैं कि उनकी फसल ही खराब हो जाती है। तो इस तरीके से क्या होता है, कभी-कभी जब मानसून सही टाइम पे नहीं आते तो काफ़ी डिले भी होता है उनको क्रॉप ग्रो करने के लिए। In India the rainfall is very unevenly distributed, बहुत अनइवन है, ठीक है, कहीं बहुत ज़्यादा है, कहीं बहुत कम है, कहीं बिल्कुल ही नहीं है। And if rainfall is less then production will be low, production low होगा, right. And farmers will be only able to grow one crop, सिर्फ वन क्रॉप, दूसरे के लिए तो बारिश की वेट करना पड़ेगा ना उनको, ठीक है। In a season with good irrigation facilities, अगर उनके पास इरिगेशन फैसिलिटीज अच्छी है, it will be possible to do multiple cropping. वो एक साल में उसी लैंड पे एक से ज्यादा बार जो है क्रॉप को ग्रो कर सकते हैं, तो वो होगी क्या, multiple cropping. Okay, helping to increase the उनकी जो प्रोडक्शन है पर हेक्टेयर, इससे जो उनकी प्रोडक्शन है पर हेक्टेयर वो बढ़ेगी, राइट। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका, क्या कहता है question number five, construct a table on the distribution of land among the 450 families of Palampur. हमने देखा था कि palampur, palampur में 450 फैमिलीज है, जिसमें से अगर हम लोग देखें कि कुछ फैमिलीज तो हमारी लार्ज फार्मर्स की है और वन थर्ड जो फैमिली जो है वो शेड्यूल कास्ट को बिलोंग करती है। मतलब फार्मर्स इन द सेंस कि ज़्यादातर जो है, अ, नहीं अपर कास्ट वाली है और लोअर कास्ट दो सेगमेंट्स में डिवाइडेड है। तो अगर हम लोग देखें the distribution of land among the 450 families of Palampur is given as below. देखो ये आपको दे रखा है, तो अगर हमने ये टेबल बनाया है तो अगर हम देखें एरिया ऑफ लैंड कल्टीवेटेड, कितना एरिया जो 450 फैमिलीज में डिस्ट्रीब्यूट, डिस्ट्रीब्यूटेड है कल्टीवेशन के लिए लैंड के से के अकॉर्डिंग, तो अगर देखें नील, जिनके पास बिल्कुल भी जमीन नहीं है वो है 150 फैमिलीज, बिल्कुल लैंडलेस हैं। लेस देन 2 हेक्टेयर जो हमारे स्मॉल फार्मर्स हैं, ठीक है, कितनी है 240 फैमिलीज, और more than 2 hectares, more than 2 hectare जिनके पास है वो है मीडियम और लार्ज फार्मर्स कितने हैं हमारे 60। तो 450 फैमिली से अगर हम देखें नील, जिनके पास बिल्कुल भी ज़मीन नहीं है, जीरो ज़मीन है, तो वो हमारे पास 150 फैमिलीज है। लेस देन 2 हेक्टेयर जो हमारे, जो हमारे स्मॉल फार्मर्स होते हैं वो 240 है। उसके बाद मोर देन 2 हेक्टेयर्स की अगर हम बात करें तो 60, मोर देन 2 हेक्टेयर्स कितने हैं हमारे 60 जो फैमिलीज है वो मोर देन 2 हेक्टेयर्स वाली है, राइट।
अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 6 पे, why are the wages for farm labourers in Palampur less than minimum wages? Why are the wages of farm labourers जो है in Palampur less than minimum wages? ठीक है, गवर्नमेंट ना मिनिमम वेजेस फिक्स करती है कि भाई इतना तो एटलीस्ट उनको दो। मान लीजिए, मान लीजिए गवर्नमेंट ने बोला है लैंडलेस लेबर जो है उसको 100 रुपीज तो आपको देने हैं। कितने देने हैं? 100 रुपीज तो आपको देने हैं। चलिए जी 100 रुपीज दे दिए। अब उसके बाद क्या, 100 रुपीज के बाद ये गवर्नमेंट ने फिक्स किया, ठीक है, और आपने कितने दिए उसको, वो दे रहे हैं उनको 60 रुपी। कितने दे रहे हैं? 60 रुपीज जो हैं वो उनको दे रहे हैं। कितने दे रहे हैं? 60 रुपीज। तो मान लीजिए 100 रुपीज जो है वो गवर्नमेंट ने फिक्स किया है, 60 रुपीज की अगर हम लोग बात करें वो दी जा रही है इनको, 60 रुपीज इनको पेमेंट दी जा रही है, ठीक है। तो डिसाइड गवर्नमेंट ने किया 100 और उन लेबर को दी जा रही है 60। क्या आपको लगता है ये फेयर है उनके साथ? बिल्कुल भी फेयर नहीं, क्योंकि गवर्नमेंट ने तो ये डिसाइड कर रखा है। तो कई बार इस तरीके की सिचुएशन आती है, ठीक है। और अब ये इस पेमेंट पे काम करने को क्यों तैयार हो रहे हैं? क्योंकि भाई कंपटीशन बहुत ज्यादा है, कंपटीशन बहुत ज्यादा। अगर एक मना करेगा तो दूसरा कहेगा हाँ मैं इतने कम पैसों में काम कर लूंगा, गरीबी है, ठीक है, तो वो इतने कम पैसों पे तैयार हो जाएगा काम करने के लिए। इसलिए जो है उनको पता है कि जो ये बड़े फार्मर्स हैं उनको पता है कि उनके पास ऑप्शन नहीं है, वो कम पैसों में भी तैयार हो जाते हैं काम करने के लिए, राइट। तो अगर हम लोग देखें, there is heavy competition for work among the farm labourers, right. जो फार्म के लेबर्स हैं उनके अंदर जो है बहुत ज़्यादा कंपटीशन, उनके अंदर नहीं बहुत सारे लेबरर्स हैं, तो एक काम नहीं करेगा तो दूसरा मान जाएगा। In Palampur so people agree to work for lower wages, तो लोग जो है वो अग्री हो जाते हैं लोअर वेजेस में काम करने के लिए, कम सैलरी में काम करने के लिए, ठीक है। एग्जाम्पल डाला की सिचुएशन देख लो, is a landless farm labourer, ठीक है, लैंडलेस जो है वो लेबर है, मजदूर है, who work on daily wages in Palampur, जो डेली वेजेस पे काम करता है पालमपुर में, he must regularly look for work, उसको जो है हमेशा, देखिए क्या क्या होता है ना, ये जो हमारे वेजेस वाले डेली वेजेस वाले वर्कर होते हैं, आप देखते हैं ना, इनको रोज रोज काम नहीं मिलता, कुछ ही टाइम पीरियड में इनको काम मिलता है, उसी में इनको जो है गुजारा करना होता है, right. The minimum wages for a farm labourer set by the government जो है रुपीज 115 है 2011 के अकॉर्डिंग, 115 रुपये वैसे गवर्नमेंट ने कम सेट किया, ठीक है। एंड पर डे पर डाला को सिर्फ और सिर्फ मिलते हैं 80 रुपए, गवर्नमेंट ने कितना सेट किया? एक सौ पंद्रह रुपए। डाला को कितने मिलते हैं? एट्टी रुपीज, है ना, कम मिलते हैं। तो ये बिल्कुल भी सही नहीं है। कंपटीशन है इसलिए डाला को इतने कम पैसों में काम करना पड़ता है। कंपटीशन इसका नहीं है, कंपटीशन है मार्केट में और भी ज़्यादा लोग हैं जो डाला वाला काम करते हैं। In your region talk to two labourers, अपने रीजन में दो लेबरर से बात कीजिए। चूज ईदर फार्म लेबरर और या labourers working at construction site, वो आपकी चॉइस है। आप किसी, देखिए एक तो आपका कंस्ट्रक्शन साइट पे जो काम कर रहे होते हैं मजदूर वो होते हैं, फार्म्स में काम कर रहे हो वो होते हैं, वो भी हो सकते हैं। What wages do they get, आप उनसे पूछो कि भैया आपको कितना पैसे मिलते हैं, कितने पैसे मिलते हैं एक दिन काम करने के। Are they paid in cash और काइंड, किस तरीके से उनको पैसा दिया जाता है, ठीक है। और do they get work regularly, क्या उनको हमेशा काम मिलता है। Are they in debt, क्या वो कर्जे में है। ये क्वेश्चन आपके लिए है, ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है। लेकिन एक चीज़ बताऊं, इससे आपको रियलाइज होगा कि आप कितने ज़्यादा ब्लेस्ड हैं। जब आप उनसे पूछेंगे तो वो आपको सारे आंसर्स जो आएंगे वो इसी तरीके से आएंगे कि नहीं हमें रोज़ काम नहीं मिलता है, जब जब मिलता है हमारी सैलरी जब आप सुनेंगे उतने तो आप छोटी मोटी चीज़ों पे खर्च देते हैं कि भाई इतना कम पैसे हमें मिलते हैं, उस एक दिन में पूरा दिन मेहनत करने के बाद क्या उन पे कर्जा है। वो हो सकता है कि नहीं भी हो, लेकिन आपको इस तरीके के आंसर सुनने को मिलेंगे। तो ये जो है ये आपका होमवर्क है, ठीक है, ये आपका होमवर्क है, आप खुद से ही देखिएगा, पूछिएगा, ठीक है। Student must do this activity themselves, खुद करेंगे आप, ठीक है। And answer the question based on their survey, आपको जो ठीक लगेगा उस हिसाब से आप अपना लिखिएगा, राइट। जो जो आपने पूछा, जो जो क्वेश्चन है उनके आंसर्स के अकॉर्डिंग आप अपना आंसर लिखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर एट क्या कहता है, What are the different ways of increasing production on the same piece of land? अब लैंड तो नहीं बढ़ेगा, मेरे पास वन हेक्टेयर है तो वन हेक्टेयर ही लेगा। तो किस तरीके से जो है डिफरेंट वेज है इंक्रीज करने के production on the same piece of land, use example to explain. आपको एग्जाम्पल यूज करना है और उसको एक्सप्लेन करना है, राइट। तो एक सेम पीस है, देखिए अब क्या है, सेम पीस ऑफ लैंड है तो मैं उस पर मल्टीपल क्रॉपिंग कर सकती हूँ। मल्टीपल क्रॉपिंग उस सेम पीस पे ऑफ लैंड पे एक से एक से ज्यादा फसल जो है उगाई जा सकती है वन एग्रीकल्चर ईयर में, तो वो किया जा सकता है। देखिए multiple cropping and use of modern farming methods are two different way of increasing the production on the same piece of land, right? तो क्या क्या कर सकते हैं हम लोग, हम लोग क्या करेंगे, मल्टीपल क्रॉपिंग या मॉडर्न फार्मिंग मेथड के टेक्निक जब यूज करेंगे तो सेम लैंड पे जो प्रोडक्टिविटी है वो ज्यादा होगी, राइट।
तो आते हैं मल्टीपल क्रॉपिंग पे। Multi, multiple cropping when more than one crop, एक से ज्यादा क्रॉप जो है ग्रो की जाती है on a piece of land, ठीक है, ड्यूरिंग द ईयर, उस सेम ईयर में उसे बोलते हैं मल्टीपल क्रॉपिंग, ठीक है। It is the most common way to increase the production, ये मोस्ट कॉमन वे है प्रोडक्शन को इंक्रीज करने का on a given piece of land, right. On a given piece of land पे जो है ये प्रोडक्शन इंक्रीज करने का सही तरीका है। नेक्स्ट, ऑल फार्मर्स जो है in Palampur grow at least two main crop उगाते हैं वो लोग। मेनी आर ग्रोइंग पोटैटो भी ग्रो कर रहे हैं एज द थर्ड क्रॉप। दो क्रॉप्स तो उगा ही लेते हैं पालमपुर के जो फार्मर्स हैं, एटलीस्ट दो क्रॉप्स तो उगा ही ले रहे हैं और साथ में पोटैटो भी ग्रो कर लेते हैं, तो अच्छे से वो मल्टीपल क्रॉपिंग कर रहे हैं in the past 15 to 20 years, जो अच्छा है, जो अच्छी बात है। अब use of modern farming techniques की बात करें तो use of modern farming methods जो हम यूज करेंगे हेल्प टू रिड्यूस, इसको कट कर देंगे, ठीक है। यूज करेंगे हम मॉडर्न फार्मिंग मेथड्स का, also help to increase the yield per hectare, वो हमारी जो पैदावार है पर हेक्टेयर बढ़ाने में हमारी हेल्प करेगा। देखो फार्मर्स ऑफ पंजाब, हरियाणा और जो वेस्टर्न यूपी है were the first to try modern farming method. Green revolution आया था हमारा 1960 में, जिसमें हमने देखा था जो फार्मर्स थे वेस्टर्न यूपी के, हमारे पंजाब के, हरियाणा के, उन्होंने मॉडर्न फार्मिंग मेथड्स को जो है वो यूज़ किया था, ठीक है। और फार्मर्स जो है इन दीज रीजन्स, इन क्षेत्रों में, इन एरिया में क्या क्या मॉडर्न फार्मिंग टेक्निक, वे उन्होंने ट्यूबवेल्स सेट किए इरिगेशन के लिए, ठीक है, यूज़ किए एच वाई वी सीड्स को यूज़ किया, केमिकल फर्टिलाइजर्स यूज़ किए, पेस्टिसाइड्स यूज़ किए, ताकि जो फार्मिंग में प्रोडक्टिविटी है वो बढ़ सके, राइट। तो सेम पीस ऑफ लैंड पे हम प्रोडक्टिविटी बढ़ा सकते हैं किस तरीके से, multiple cropping and modern farming methods के थ्रू, राइट। चलिए, some also used farm machineries भी यूज की, क्या क्या, जैसे ट्रैक्टर्स हो गए आपके एंड थ्रेशर्स हो गए, ठीक है, which made plugging and harvesting जो है फा-, फास्ट हो गया, राइट। तो इस तरीके से जो है उनकी जो यील्ड है पहले 1300 केजी पर हेक्टेयर थी, जो बढ़ के 3200 केजी पर हेक्टेयर होगी, डबल से भी ज़्यादा, 1300 का डबल 2600, उससे भी ज़्यादा जो है उनको जो है पर हेक्टेयर लैंड पे जो उनकी प्रोडक्शन थी वो हो रही थी पर एकड़ लैंड पे, ठीक है।
चलिए, describe the work of a farmer with one hectare of land. एक फार्मर है, उसके पास वन हेक्टेयर ऑफ लैंड है, तो उनका जो है वर्क जो है आपको एक्सप्लेन करना है, राइट। देखिए, a farmer having one hectare of land, वो कैसे हैं? स्मॉल फार्मर है। पहले तो यहीं से हमने देखा था जिनके पास लेस देन टू हेक्टेयर्स हैं वो क्या होते हैं, हमारे स्मॉल फार्मर्स होते हैं। A farmer having one hectare of land for farming is called subsistence farmer बोलते हैं, because one hectare of land is for, for even the sustenance of small family. बहुत कम है, मतलब उनकी अपनी फैमिली के गुजारे के लिए भी वो बहुत कम है। वन हेक्टेयर लैंड उनसे अपनी ही फैमिली का गुजारा तक नहीं हो पाएगा उस वन हेक्टेयर लैंड में, इतनी ज़्यादा मुश्किल होती है। प्रोडक्शन बहुत लो होगा, ठीक है, and it is very difficult for the farmer to provide for his family. इतना कम प्रोडक्शन होगा कि अपनी फैमिली को जो है पूरे तरीके से पालना भी उनके लिए मुश्किल होगा। Apart from working in his own field, अपने खेतों में काम करने के अलावा he has to work in the field of other rich farmer. जैसे हमने सविता वाला केस देखा था, सविता के जो केस था उसके पास बहुत कम लैंड थी, वन हेक्टेयर से भी कम लैंड, तो अब उसको क्या था, उनको अपने खेतों में काम करने के लिए उनको तीन हज़ार रुपये चाहिए थे। जब तीन हज़ार उन्होंने बिग फार्मर से मांगे तो बिग फार्मर ने उनको बोला twenty four percent interest rate देना पड़ेगा और कंडीशन यह है कि पैंतीस रुपये के हिसाब से जब हार्वेस्टिंग होगी तो मेरे खेत में पर डे काम भी करना पड़ेगा। तो इस तरीके की चीज़ें जो है, क्योंकि उनके लिए जो उनका खेत है, वो जो लैंड है वो सफिशेंट नहीं होता है, इसलिए उनको दूसरे के खेतों में भी काम करना पड़ता है। Apart from working in his own field, he has to work in the field of rich farmers or work as a casual labor to survive. Right? चलिए next, the small farmer has no irrigation facility. कोई इरिगेशन फैसिलिटी नहीं होगी उनके पास, ऐसा नहीं है, ठीक है, डिपेंड करता है, पर अभी के अकॉर्डिंग जो सिचुएशन के अकॉर्डिंग हम देख रहे हैं तो उनके पास इरिगेशन फैसिलिटी नहीं होगी। He has no working capital, जैसे हमने सविता वाला केस देखा था, उनके पास वर्किंग कैपिटल नहीं थी, उनको भी अपने खेतों के लिए पेस्टिसाइड चाहिए, अच्छे बीज चाहिए, तो उसके लिए उनको जो तीन हज़ार रुपये थे वो नहीं मिल रहे थे उनके पास, तो उनके पास वर्किंग कैपिटल, क्योंकि उनको लैंड तो उनकी फिक्स्ड कैपिटल, उनकी अपनी लैंड थी वो, लेकिन उनके पास वर्किंग कैपिटल उन सीड्स को लेने के लिए, उन पेस्टिसाइड्स को लेने के लिए उनके पास जो है किसी भी तरीके के पैसे नहीं थे।
He is also not able to buy modern machinery. Modern machinery तो बहुत बड़ी बात है, एच फाइव ई सीड्स, इंसेक्टिसाइड्स और पेस्टिसाइड लेने के पैसे उनके पास नहीं होंगे, right. In the absence of capital, अब पैसा नहीं होगा, he has to take a loan from money lender. और मनी लेंडर जैसे हमने देखा था, किससे मांगे उन्होंने, मनी लेंडर से मांगे, तेजपाल जी से मांगे। और तेजपाल जी ने क्या कहा, काम करोगी 24% इंटरेस्ट रेट पे पैसा मिलेगा और मेरे खेतों में काम भी करना पड़ेगा। Who charges a high interest rate, right. He is rarely able to repay the loan and eventually falls into a debt trap में वो फंस जाएगा, राइट। चलिए, how do the medium and large farmer obtain capital for farming? How is it different from the small farmers? जो मीडियम एंड लार्ज फार्मर्स है उनको जो है कैपिटल जो है वो कहाँ से मिलता है फार्मिंग के लिए, और ये स्मॉल फार्मर्स के से कैसे डिफरेंट है। देखिए, सबसे पहले तो इनके लिए ये होता है कि इनकी जब सरप्लस जो इनकी, अ, क्रॉप होती है उसको ये बेच देते हैं तो इनके पास सेविंग्स होती है। नहीं भी होता है तो बैंक से लोन लेना इन लोगों के लिए इजी होता है, ये चीज़ें गिरवी भी लिख-, रख सकते हैं और इनको इजीली लोन मिल भी जाता है, right. Medium and large farmers obtain capital for farming in the following ways. देखिए, जो मीडियम और लार्ज फार्मर्स होते हैं हैव देयर ओन सेविंग्स। मैंने बताया ना, वो इनके पास जो प्रोडक्शन होती है वो ज़्यादा होती है, तो वो अपना गुजारा तो होता ही है, जो बाकी एक्स्ट्रा होता है वो उसको बेच देते हैं। The medium and large farmers have their own saving, अपनी सेविंग्स होती है फ्रॉम फार्मिंग से, and are able to arrange the capital needed, और वो कैपेबल हैं, उनको लोग दे भी देंगे, भरोसा भी कर लेंगे उन पे, इजीली उनको लोन दे भी देते हैं इन केस दे नीडेड, ठीक है। They put most of their money in banks, banks में डाल देते हैं, and use savings for lending money, बल्कि उसी को वो एक लेंड करते रहते हैं, जो छोटे फार्मर्स होते हैं उनको, या बाकी लोग जो होते हैं ये जमीन उनको देते रहते हैं। Small farmer at high interest rate, high interest rate पे उनको देते तो वो वसूली का काम भी कर लेते हैं ये लोग, राइट, इस तरीके से। देखिए डिफरेंसेस की बात करें, जो स्मॉल फार्मर्स हैं borrow money from for their capital from the large farmer, वो लार्ज फार्मर से लेते हैं, विलेज में मनी लेंडर से लेते हैं, ट्रेडर से लेते हैं। They charge heavy interest rate and the small farmers are put into great distress when they are unable to pay repay the loan back. अगर ये अपना लोन जो है वापस नहीं दे पाते हैं, राइट।
चलिए क्वेश्चन नंबर 11 क्या है? On what terms did Savita get a loan from Tejpal Singh? हमने देखा था, would Savita's condition be different if she could get a loan from the bank at a low rate of interest? Yes, obviously अगर सविता को बैंक से लोन मिल जाता, लेकिन क्या होता है ना, ये जो हमारे स्मॉल स्केल फार्मर्स होते हैं या इस तरीके से लोग होते हैं जिनको अवेयरनेस नहीं होती है, उनको बहुत मुश्किल लगता है बैंक से लोन लेने, क्योंकि बैंक्स में क्या होता है, एक पेपर भी नहीं होगा, बैंक में लोन नहीं मिलेगा, तो उनके लिए इतनी डिफिकल्ट सिचुएशन, उनको लगता है कि इससे ईजी तो है मनी लेंडर्स की चार बातें सुन लो, उससे लोन ले लो, ठीक है, वो पेपर वर्क्स वगैरह करना उनको इतना डिफिकल्ट लगता है, राइट। तो ऑन व्हाट टर्म्स, और एक भी नहीं होगा, ठीक है, हमें लगता है कि बैंक की कंडीशंस इजी होती है, पर कई बार बहुत डिफिकल्ट होती है। हाँ, अगर उन्हें बैंक से लोन मिला होता, इंटरेस्ट रेट कम होता, ठीक है, और टाइम ड्यूरेशन भी ज़्यादा होती, उनको ज़बरदस्ती किसी के खेतों में काम नहीं करना पड़ता, वो अपने ही खेत में अच्छे से काम करती, मल्टीपल क्रॉपिंग करती और उनके लिए वो बेनिफिशियल रहता, राइट। तो अगर हम लोग बात करें, सविता एक स्मॉल फार्मर है, in order to cultivate wheat on her 1 hectare of land, अपने 1 हेक्टेयर ऑफ लैंड में wheat को कल्टीवेट करने के लिए decided to borrow money from Tejpal Singh. हमने देखा था जो कि एक लार्ज फार्मर्स है, उससे जो है उन्होंने बोरो किया, लेकिन टर्म्स थी बहुत बुरी टर्म्स थी। क्या टर्म्स थी? तेजपाल सिंह ने कहा हाँ हाँ बिल्कुल लोन दिया जाएगा तुम्हें, लेकिन सविता द लोन एट कितने रेट पे? Interest rate of 24% for 4 months, सिर्फ सिर्फ 4 महीने में। अब इतना मुश्किल जो है 24% टाइम ड्यूरेशन इतना सा 4 मंथ्स में किस तरीके से वो रीपे करेंगे उसको। Very high interest rate. Savita also has to promise, उसको प्रॉमिस भी करना पड़ा कि वो काम करेगी उनके खेतों में as a labour during the harvest, जब फसल की कटाई होती, कितने रुपए? Rupees 35 per day, rupees 35 per day के हिसाब से। अगर हम बात करें the rate of interest charged by Tejpal Singh, जो तेजपाल सिंह ने रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज किया, ठीक है, was higher than that of banks, वो ज्यादा था बैंक से, 24% बहुत ज्यादा होता है। If Savita had taken the loan from the bank, interest would be have been lower and she could have easily repaid the loan and her condition would have been far better. और उनकी कंडीशन जो है वो बेटर होती अगर उनको जो लोन कहाँ से मिलता, बैंक से होता, और वो उसको इजीली रीपे भी कर देती, वापस भी कर देती, राइट। चलिए क्वेश्चन नंबर 12 क्या कहता है? Talk to some old residents in your region and write a short report on the changes in irrigation and changes in production method during the last 30 years, right? ये भी आपको खुद से करना है भाई। अब आप बात तो खुद से करेंगे ना, ठीक है। Talk to some old residents हो गए, ठीक है, इन योर रीजन, अपने एरिया में, and write a short report on the changes in irrigation and changes in production methods during the last 30 year. किस तरीके से, जैसे पहले किस तरीके से के इरिगेशंस होती थी, ठीक है, और अब क्या सिस्टम आप चेंज देख रहे हो, तो ये आपका होमवर्क है, ये वाला भी वो वाला भी। तो आपने वो जो लेबर्स हैं उनसे पूछना है उनके डेली वेजेस कितनी है, कैसे काम करते हैं वो लोग, ठीक है, तो वो सारी सिचुएशन, और ये वाला भी आपको खुद से करना है। ओके, होमवर्क है ये, चेक करूंगी मैं, ऑनलाइन में भी चेक करते हैं हम, ठीक है। काश मैं आपसे मिल पाती और आपका होमवर्क चेक कर पाती। Okay, what are the non-farm production activities taking place in your region? Make a short list of this. चलिए ये भी आपको करना है भाई। देखिए नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज, फार्मिंग के अलावा जो अदर एक्टिविटीज है आपके एरिया में कौन-कौन सी होती है, जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे डेयरी, ठीक है, सम पीपल, यहाँ पे ये नहीं पूछा है कि आपको palampur के अकॉर्डिंग बताना है, आपके ऊपर। जैसे हमने देखा है कि हमारे आसपास स्मॉल स्मॉल शॉपकीपर्स होते हैं, फूड जॉइंट्स होते हैं, शाम को जो है बहुत सारे वेंडर्स होते हैं जो हमारे फेरी वाले होते हैं, ग्रीन ग्रॉसर होते हैं जो सब्जियां बेचते हैं, तो ये सब जो छोटी मोटी नॉन फार्म एक्टिविटीज़ जो है वो होती रहती है, राइट। तो इस तरीके से कुछ मार्केट्स लगती है, राइट। और उसके अलावा मॉल्स हैं, तो वो सब भी अब तो खैर अगर आप सिटी में तो ये सब चीज़ें भी होंगी। तो नॉन फार्मिंग प्रोडक्शन जो है वो कौन कौन सी आपके, ट्रांसपोर्टेशन ऑब्वियसली रिक्शा, ये सब आपको देखने को मिलेगा, बसेस, तो डेयरी, ठीक है। Some people are involve in small scale manufacturing में है, ठीक है। Few people are involve, shopkeeper हैं, ट्रेडर्स हैं। फिर some people selling eatables, eatables तो बहुत भाई शाम को जाके जाते हो ना आप लोग खाना पीने, तो वो छोटे छोटे फूड जॉइंट्स होते हैं, ठीक है। Some people are in the transportation sector हैं में है, ठीक है। तो इस तरीके की जो है कुछ एक्टिविटीज होती हैं, तो आपको अपने यहाँ की बनानी है, फटाफट बना लीजिएगा एक लिस्ट। नेक्स्ट है what can be done so that more non-farming production activities can be started in villages? Very nice question. क्या किया जाए कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज हो आपके विलेजेस में, तो कौन सी एक्टिविटीज जो है हम लोग कर सकते हैं। अगर हम लोग बात करें बैंक अगर लोन देगा, ठीक है, किस तरीके से ज़्यादा जो है non farming production activity start की जा सकती है विलेजेस में, किस तरीके से। एक तो बैंक अगर लोन देना शुरू कर दे, ठीक है, bank should provide loans at low interest rate, ठीक है, सो that जैसे हमने किशोर वाला केस देखा था, उन्होंने जो है उससे अपनी पहले बफेलो गवर्नमेंट की स्कीम आई, उन्होंने उससे पैसे मिले उनको, उन्होंने बफेलो खरीदी, बफेलो के साथ उन्होंने कार्ट जोड़ दिया, फिर वो एक जगह से दूसरी जगह कभी पॉटर का सामान इधर से उधर लेके जाते थे, कभी जो है गुड़ बेचने किसी का सामान लेके, तो इस तरीके से उनकी एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ हो जाती है। तो bank should provide loan at very interest low interest rate so the poor villagers जो है can start some business to help them earn a living, right, कुछ बिजनेस जो है वो स्टार्ट कर सके। नेक्स्ट जो है government should be more active, government जो है वो ज़्यादा एक्टिव हो and start effective employment generation. भाई गवर्नमेंट कुछ ऐसी स्कीम्स लेके आए जिसमें वो सही तरीके से एम्प्लॉयमेंट जो है वो प्रोवाइड करवा सके। अब government should provide training to the villages, छोटी छोटी चीज़ों की जो है ट्रेनिंग उनको दे सकती है, ठीक है। तो डिफरेंट स्मॉल क्राफ्ट, आपको पता है ना गांव हमारे बहुत खूबसूरत है, इंडिया जो है फुल ऑफ डाइवर्सिटी है, सुंदर सुंदर विलेजेस हैं, जैसे बिहार का मिथिला है, वहाँ की जो है वो पेंटिंग्स फेमस है, ठीक है। इस तरीके से बहुत सारी जो है चीज़ें जो है फेमस होती हैं कहीं की, तो उस तरीके से उन चीज़ों को जो है अच्छे से पूरा मतलब उनके उनके जो क्राफ्ट है उसको और अच्छा निखार के बना बनवाया जा सकता है, उनको ट्रेनिंग दी जा सकती है गवर्नमेंट की साइड से, राइट। उसके बाद government should provide facility of transportation की अच्छी फैसिलिटी होनी चाहिए, selling of locally manufactured goods of the villagers in the cities, ताकि वो जो है अगर ट्रांसपोर्टेशन सही है तो अपने सामान को एक जगह से ले जाकर शहरों में जाकर उसे बेच सकते हैं, right. Industry can be set up in rural areas, खैर छोटी सी लग कर सकते हैं, बड़ी नहीं, फिर वो गांव की खूबसूरती जो है ना वो ख़राब हो जाएगी। तो छोटी छोटी जो इंडस्ट्रीज़ है, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ जो है, छोटे छोटे सेटअप्स जो है वो लगाए जा सकते हैं जिससे कि लोग जो है ज़्यादा अर्निंग कर सके। ओके, चलिए इसके साथ जो है हमारे NCERT सॉल्यूशन खत्म होते हैं the story of village Palampur के। और आप हमारी वीडियोस को देख सकते हैं कहाँ कहाँ पर, यूट्यूब पर एंड हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.magnetbrains.com पर। आप हमें फॉलो कर सकते हैं YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp पर। हमारे पास E-Notes एंड ई बुक्स की फैसिलिटी भी है जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है।
टॉप कोर्सेज की अगर हम बात करें, cbse दिल्ली, बिहार, यूपी, एमपी और राजस्थान बोर्ड, इन सभी की जो है क्लासेस हमारे यहाँ पर लगती हैं। वैदिक मैथ्स की क्लासेस भी होती हैं, crash course and spoken English के कोर्सेज भी प्रोवाइड करवाए जाते हैं। हमारे पास इंग्लिश एंड हिंदी दोनों मीडियम के चैनल हैं। With this end of today's session, I hope you like this video. Don't forget to hit the like, share and subscribe button. See you all next time. Have a nice day.